नमस्कार, झारखंड में झारखण्ड राज्य फसल राहत योजना लागू हो चुकी है। ऑनलाइन होना इसमें शुरू हो चुका है खरीफ फसल 2023 के लिए। लेकिन इसको लेकर के कई सारे कन्फ्यूजन है लोगों के मन में। लोग इसको सुखाड़ योजना समझ रहे हैं। ये सुखाड़ योजना नहीं है, ये एक प्रकार की बीमा योजना है। मैं आपको बता दूं कि ये एक प्रकार की बीमा योजना है, मतलब आपके फसलों का बीमा होगा। इससे संबंधित जब आप दिशा निर्देशों को पढ़ेंगे तो आपको इसमें जानकारी मिल जाएगा, जो कि आपको इसी वेबसाइट पर दिख जाता है। ये वाला वेबसाइट से ही मैंने स्क्रीनशॉट करके रखा हुआ है, जिसमें देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है योजना के प्रमुख प्रावधान। योजना अंतर्गत लाभ केवल प्राकृतिक आपदा से होने वाली फसल क्षति के मामले में लागू, यानी आपको इसका लाभ तभी दिया जाएगा इस योजना का जब प्राकृतिक आपदा से आपके फसलों को नुकसान होता है, तभी इसका लाभ दिया जाएगा। योजना का लाभ लेने के लिए किसानों को ऑनलाइन निबंधन एवं प्रत्येक फसल मौसम खरीफ एवं रबी में अलग अलग आवेदन करना होगा। और ये जो झारखण्ड राज्य फसल राहत योजना है, इसके अंतर्गत में खरीफ फसल का भी बीमा होता है और साथ में रबी फसल का भी बीमा होता है। और योजना में भाग लेने के लिए कोई प्रीमियम नहीं देना है, यानी ये बीमा जो है इसमें किसी प्रकार का कोई प्रीमियम नहीं देना है। इससे पहले आपने सुना होगा कि जब बीमा कराया जाता था तो उसमें तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये या पाँच सौ रुपये प्रति एकड़ किसानों से लिया जाता था, मतलब एक प्रीमियम लिया जाता था, एक किस्त ली जाती थी, तभी जाकर के आपका जो है वो बीमा होता था। लेकिन सरकार ये बीमा कर रही है बिल्कुल निःशुल्क है, बिना किसी चार्ज के। और अगर आप फसल की रोपाई करते हैं और आपके फसल का अगर नुकसान होता है प्राकृतिक आपदा से, तब जाकर के आपको ये लाभ दिया जाएगा। अगर मानव निर्मित आपदा, मान लो आप अपने खेत में आग लगा देते हैं, तो वैसी स्थिति में आपको इसका जो है वो नुकसान नहीं भरपाई करेगा। प्राकृतिक आपदा से हुई फसल क्षति का आकलन एवं निर्धारण क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट के आधार पर किया जाएगा। और प्राकृतिक आपदा से अगर क्षति होती है तो उसका नुकसान का निर्धारण जो है वो क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट सीसीई के आधार पर किया जाता है, यानी वो देखते हैं कि कितना प्रकार, कितने प्रतिशत जो है वो नुकसान हुआ है। साथ में यहाँ पर देखिए पांचवा नंबर पॉइंट में लिखा हुआ है कि तीस प्रतिशत से पचास प्रतिशत तक अगर फसल की क्षति होती है तो आवेदक को प्रति एकड़ तीन हज़ार रुपया सहायता राशि दी जाएगी। यानी अगर आपका फसल, आप जो फसल लगाते हैं उसमें से अगर तीस प्रतिशत से ज़्यादा नुकसान होता है और पचास प्रतिशत तक नुकसान होता है, तीस से पचास प्रतिशत तक, तो आपको एक एकड़ में तीन हज़ार रुपये मिलते हैं। जबकि यदि पचास प्रतिशत से अधिक फसल का नुकसान होता है तो चार हज़ार रुपया प्रति एकड़ मिलता है। और अधिक से अधिक आप पाँच एकड़ तक ही बीमा कर सकते हैं और कम से कम दस डिसमिल ही करना होगा आपको, दस डिसमिल से कम नहीं कर सकते और पाँच एकड़ से अधिक नहीं कर सकते। इसमें कौन लोग आवेदन कर सकते हैं? जो झारखंड के किसान हैं, झारखंड राज्य के अस्थायी निवासी हैं, अठारह साल से ज़्यादा उम्र है, आपके पास आधार नंबर होना चाहिए, आपके पास ज़मीन का दस्तावेज होना चाहिए। अगर आप बटाईदार खेती करते हैं तो बटाईदार के लिए एक अलग फॉर्म आता है वो, और उनकी ज़मीन का पर्चा आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। और साथ में आधार कार्ड, मोबाइल नंबर और वंशावली को सत्यापित करा करके मुखिया, ग्राम प्रधान, राजस्व कर्मचारी या अंचल अधिकारी से आपको ले जाना है।
तो इस प्रकार से अगर आपने अभी तक आवेदन नहीं किया हुआ है तो धान और मकई ये दोनों खरीफ फसल है, इन दोनों खरीफ फसलों का जो है वो बीमा हो रहा है। 30 सितंबर 2023 इसका आखिरी डेट है, आप देख सकते हैं दोनों का आखिरी डेट 30 सितंबर 2023 दिया हुआ है। ये है इसका नोटिस नोटिफिकेशन जिसमें लिखा हुआ है कि 1 अगस्त से लेकर के 30 सितंबर तक इसमें जो है वो ऑनलाइन आवेदन होगा, तो आप इसी बीच जो है वो ऑनलाइन आवेदन कर दें। इसके अलावा ये है इसका जो है वो किस प्रकार से क्रियान्वयन होगा इसको लेकर के ये वाला दिया हुआ है और यहाँ पर भी आपको उसी प्रकार से देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पर भी लिखा हुआ है कि 30% से 50% तक अगर फसल का क्षति होता है तो तीन हज़ार रुपया प्रति एकड़ मिलेगा और 50% से अधिक अगर नुकसान होता है तो चार हज़ार रुपया प्रति एकड़ मिलेगा। अधिक से अधिक जो है वो दस डिसमिल और सॉरी कम से कम दस डिसमिल ज़मीन का बीमा होगा और अधिक से अधिक पाँच एकड़ का, उससे अधिक इसमें आप नहीं कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अगर आपने अभी तक आवेदन इसमें नहीं कराया हुआ है तो आप अपने नज़दीकी प्रज्ञा केंद्र या सी एस सी सेंटर जाइए, या खुद अगर आवेदन करना जानते हैं तो खुद भी आप इस पोर्टल पर आकर के आवेदन कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हर प्रकार का मिल जाएगा। साथ में आपको जो है वो क्या करना है कि एक वंशावली सत्यापित करा लेना है, मुखिया, ग्राम प्रधान, हल्का कर्मचारी या फिर अंचल अधिकारी से ज़मीन का पर्चा, आधार कार्ड, बैंक खाता और मोबाइल, ये सारे लेकर के आपको ये वाला रजिस्ट्रेशन करा लेना होगा नज़दीकी प्रज्ञा केंद्र या सी एस सी सेंटर से। साथ में आप यहाँ पर देख सकते हैं ये तीन नंबर वाला जो है, अगर आप अपनी ज़मीन पर खेती करते हैं, आपकी खुद की ज़मीन है, तो ये तीन नंबर वाला जो फॉर्म है इसे आप डाउनलोड करेंगे। ये तीन नंबर वाला फॉर्म मैं यहाँ पर डाउनलोड आपको करके दिखा दे रहा हूँ। ये जो आप फॉर्म देख रहे हैं ये है अगर आप खुद की ज़मीन के ऊपर खेती करते हैं, इस फॉर्म को अनुलग्नक एक नाम दिया गया है, अनुलग्नक एक नाम याद रखिएगा। और अगर आप दूसरों की ज़मीन पर खेती करते हैं तो आपको चार नंबर और पाँच नंबर ये दोनों डाउनलोड करना होगा, एक सहमति पत्र और दूसरा घोषणा पत्र। इन दोनों को भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको सहमति पत्र दिखा देता हूँ। यह है सहमति पत्र। अगर आप बटाईदार किसान हैं तो आपको सबसे पहले ये सहमति पत्र जो है अनुलग्नक थ्री जिसको कहते हैं, इसको सबसे पहले आपको भरना है, इस पर साइन करवाना है, बटाईदार का भी और जो किसान है उनका भी। और उसके बाद जो है ये एक घोषणा पत्र है, ये घोषणा पत्र जिसको अनुलग्नक टू कहा जाता है, इसको भी आपको साइन करा लेना है। इसके अलावा एक वंशावली बनाना है और उस वंशावली बना करके उस पर भी मुखिया वगैरह से सत्यापित करा लेना, मुखिया, ग्राम प्रधान, अंचल अधिकारी या फिर राजस्व कर्मचारी से। और आपको इसी वेबसाइट पर आकर के ऑनलाइन आवेदन कर लेना है। बाकी अगर अन्य किसी प्रकार से परेशानी होती है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। ये है टोल फ्री नंबर, इस पर भी आप कॉल कर सकते हैं, अठारह सौ one two three one one three six ये टोल फ्री नंबर है, इसके ऊपर भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। हालांकि अभी जो है वो कई बार ऐसा हो रहा है कि आवेदन करते समय आपका रजिस्ट्रेशन नहीं बता रहा है, कुछ सर्वर को लेकर के अभी भी समस्या है। आप थोड़ी देर इंतज़ार करें, कुछ दिनों तक इंतज़ार करें, सारी चीज़ें सही हो जाएगी और फिर आप इसमें बहुत ही आसानी से आवेदन कर पाएंगे। और इसी प्रकार से अन्य वीडियोज़ के लिए आप बने रहिए हमारे चैनल के साथ। धन्यवाद।